So guys, JEE Mains के July 2021 Attempt में बाइनोमियल थ्योरम का एक प्रॉब्लम आया था यार। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। हम इसको सॉल्व करेंगे तो आपको यह भी समझ में आएगा कि JEE Mains में अगर बेसिक्स हमारे क्लियर हैं, प्रैक्टिस ठीक ठाक है, तो यार प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। देखिए कहा है for the natural numbers M N, M N मेरे नेचुरल नंबर्स हैं, this into this equal to this, A one A two मेरा टेन है, है ना। ए वन क्या है, वाई का कोफिशिएंट, ए टू क्या है, वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट, ये इसके बराबर है, तो m plus N की वैल्यू बतानी है, ठीक है ना। हम जानते हैं कि जो वन माइनस वाई की पावर m है, वन माइनस वाई की पावर m का एक्सपेंशन देखिए आपके सामने है, वन प्लस वाई की power n, one plus y की पावर n का एक्सपेंशन देखिए आपके सामने लिखा है। वन प्लस वाई की पावर n क्या है, N C zero plus N C one y plus N C two y square and so on. ये बेसिक बाइनोमियल एक्सपेंशन अगर आपको पता है, ठीक है। जब हम इसको और इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो एक कांस्टेंट टर्म जनरेट होगी, वो ये वाली टर्म और ये वाली टर्म को मल्टीप्लाई करके जनरेट होगी। Y का कोएफिशिएंट जनरेट होगा, y square का कोएफिशिएंट जनरेट होगा, तो y का कोएफिशिएंट a1 इसकी वैल्यू और y square का कोएफिशिएंट a2 इसकी वैल्यू जो है टेन दे रखी है। आपको बता दूं जो mc0 है और जो nc0 है ये दोनों कितने होते हैं, one. mc0 nc0 one होते हैं। mc1 m होता है, nc1 n होता है। mc1 कितना है, m, nc1 कितना है, n। ये बात आपको पता होगी, ठीक है। अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो ये वाली राइट साइड मल्टीप्लाई हो जाएंगी और y का कोएफिशिएंट मतलब a1 कितना जनरेट होगा, y का कोएफिशिएंट जनरेट होगा जब ये टर्म इससे मल्टीप्लाई हो, मतलब y वाली टर्म कांस्टेंट टर्म से मल्टीप्लाई हो और ये वाली y वाली टर्म कांस्टेंट टर्म से मल्टीप्लाई हो, तभी तो y का कोएफिशिएंट जनरेट होगा। और वो कितना होगा, n into one n minus m, n minus m, तो y का कोएफिशिएंट जनरेट होगा n minus m और उसकी वैल्यू हमारी टेन होनी चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है। Y square का कोएफिशिएंट a2 है, उसकी वैल्यू भी टेन होनी चाहिए। Y square का कोएफिशिएंट कैसे जनरेट होगा, y square का कोएफिशिएंट देखिए mc2 into one plus nc2 into one plus minus m into n, यहां से भी वाई स्क्वायर जनरेट होगा। तो वाई स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट होगा वो होगा n, n C two plus m C two minus m n, और ये कितना है, टेन के बराबर है। बहुत ही अच्छा। एन सी टू होता है n into n minus one by two, M C two होता है m into m minus one by two, बिल्कुल ठीक बात है। Minus m n equal to ten, बहुत ही अच्छी बात है। इस ब्रैकेट को ओपन करो, एन स्क्वायर ये कितनी हो गई, ये हो गई एन स्क्वायर माइनस एन, यहां पे हो गई m square minus m, two से क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो minus two m n equal to twenty, बहुत ही अच्छी बात है। आप एन स्क्वायर को देखो, एम स्क्वायर को देखो और माइनस टू एम एन को देखो, आप बोलेंगे यार कि ये तो एम माइनस एन का होल स्क्वायर बन गया, अच्छी बात है जी, बन गया। तो माइनस एन माइनस एम को राइट में लेके जाओगे तो हो जाएगा plus m plus n, okay जी। ट्वेंटी को लेफ्ट में लाओगे तो माइनस ट्वेंटी हो गया। मुझे बताओ एम माइनस एन कितना है, एम माइनस एन का होल स्क्वायर लिख लो, या इसकी जगह पे अपन अगर एन माइनस एम का होल स्क्वायर लिख ले तो भी बिल्कुल ठीक है। एन माइनस एम की वैल्यू टेन है, यहां पे टेन रखेंगे तो टेन का square minus twenty equal to m plus n हो गया। तो टेन का स्क्वायर हंड्रेड होता है, हंड्रेड माइनस ट्वेंटी कितना हो गया, एटी। तो एम प्लस एन की वैल्यू हो गई यार एटी। तो यहां से अपने को सीखने वाली बात है कि एम प्लस एन की जो वैल्यू है वो कितनी हो गई, एटी हो गई। एम प्लस एन की वैल्यू एटी हो गई। एम प्लस एन पूछा था, खटाक से डी ऑप्शन पे टिक कर देंगे विच is eighty. तो यार इस प्रॉब्लम के माध्यम से अपन सीख सकते हैं कि बिल्कुल बेसिक प्रॉब्लम यहां पे पूछा है, फंडामेंटल अपने क्लियर हैं, बेसिक्स अपने क्लियर हैं। JEE Mains का हर प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सकते हैं। Yes, bye bye.